11 का जो सिलेबस है, जो नया सिलेबस है, पाठ्यक्रम है 2024 की परीक्षा के लिए वो जारी कर दिया है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको कक्षा 11 के सभी विषयों के जो नया सिलेबस जारी किया है बोर्ड के द्वारा, वो नया सिलेबस है वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। और परीक्षा का जो पैटर्न है वो आपके क्या रहने वाला है वो भी साथ में मैं बताऊँगा आपको, तो वीडियो को आपको पूरा देखना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं कि माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर और पाठ्यक्रम सिलेबस परीक्षा 2024 और कक्षा 11। और सबसे पहले हम बात करेंगे हिंदी अनिवार्य यानी हिंदी कंपलसरी की हम बात करेंगे। तो यहाँ पर अगर हम पेपर की बात करें तो पेपर के अंदर जो आपको टाइमिंग मिलेगा, जो समय आपको मिलेगा 3 घंटे 15 मिनट का, और जो पूर्णांक है वो है आपके 100, यानी 100 नंबर का पेपर होने वाला है आपके हिंदी का। अब हिंदी के पेपर में आपके क्या क्या आने वाला है, यानी पेपर जो आपके आएगा उसमें ये जो टॉपिक है वो आपको देखने को मिलेंगे। ओके, उसके बाद में हम यहाँ पर बात करें तो सबसे पहले आपके अपठित, तो अपठित के अंदर आपको एक तो काव्यांश मिलेगा और एक आपको गद्यांश मिलेगा। काव्यांश है वो 10 से या 12 पंक्तियों में होगा और जो गद्यांश है वो आपके 150 से 200 शब्दों में होगा। यहाँ पर हम काव्यांश की बात करें तो काव्यांश पर आधारित 6 प्रश्न पूछे जाएंगे और गद्यांश पर आधारित भी आपके 6 प्रश्न पूछे जाएंगे। और ये टोटल आपके कितने नंबर का आएगा, 12 नंबर का आएगा। ओके, उसके बाद में सेकंड है आपके रचनात्मक और व्यवहारिक लेखन, जिसमें निबंध आएगा। निबंध आएगा वो आपके कितने नंबर का आएगा, 6 नंबर का। और पत्र आएगा, कार्यालय पत्र है वो आपके 5 नंबर का। और प्रिंट माध्यम के जो फीचर हैं वो आपके 5 नंबर के। और प्रतिवेदन या आलेख है वो भी आपके 5 नंबर का। यहाँ पर जनसंचार माध्यम पर आधारित प्रश्न आएंगे, जिसमें 2 अति लघुत्तरात्मक प्रश्न आएगा और एक लघुत्तरात्मक प्रश्न आएगा, ये आपके 4 नंबर का होगा। और उसके बाद में हम व्याकरण की बात करें तो व्याकरण में आपको अविकारी शब्द जो टॉपिक है वो आपको पढ़ना है, ये 2 नंबर का आएगा। और शब्द विचार है ये आपके 2 नंबर का। और वाक्यांश के लिए एक शब्द या समानार्थी शब्द है ये 2 नंबर का आएगा। और वाक्य विचार है ये आपके 2 नंबर का आएगा, यानी व्याकरण वो आपके 8 नंबर की आएगी। ओके, और उसके बाद में जो आपकी बुक चलती है जिसमें आरोह है, आरोह पुस्तक का नाम है आपके, जो गद्य भाग ये 20 अंक की है और काव्य भाग है ये भी आपके 20 अंक की, यानी टोटल 40 नंबर की ये बुक आएगी। और इस बुक में आप देख सकते हैं जिसमें पहला प्रश्न है कि 2 में से एक गद्यांश पर आधारित सह प्रसंग व्याख्या आपको करनी होगी, जो 4 नंबर की आएगी। और उसके बाद में दूसरा जो प्रश्न आएगा इसमें पाठों की विषय वस्तु पर आधारित प्रश्न आएंगे, जिसमें 4 अति लघुत्तरात्मक प्रश्न और 3 लघुत्तरात्मक और एक विकल्प सहित 2 दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न आएंगे जो आपके 16 नंबर के आएंगे। और काव्य भाग की हम बात करें तो काव्य भाग में 2 काव्यांशों में से किसी एक पर सह प्रसंग व्याख्या जो 4 नंबर की है। और सेकंड आप देख सकते हैं जिसमें 4 अति लघुत्तरात्मक, 3 लघुत्तरात्मक और 2 दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न जो 16 नंबर के आएंगे। उसके बाद में वितान जो दूसरी पुस्तक है आपके, जिसमें जो टोटल आपके 15 नंबर की है, इसमें एक आएगा पाठों की विषय वस्तु पर आधारित 3 बहुचयनात्मक प्रश्न और 2 अति लघुत्तरात्मक और 3 लघुत्तरात्मक, ये आपके टोटल 11 नंबर के आएंगे। और सेकंड है वो विषय वस्तु पर आधारित 2 में से 1 निबंधात्मक प्रश्न आपको करना होगा, वो आपके 4 नंबर का आएगा। तो हिंदी का सिलेबस आपने देख लिया है, इसी के अकॉर्डिंग आपके कक्षा 11 इंग्लिश कंपलसरी यानी अंग्रेजी अनिवार्य का सिलेबस आप देख सकते हैं। पेपर का जो पैटर्न है वो सेम है। ओके, यहाँ पर हम बात करें तो पेपर के अंदर सबसे पहले हम रीडिंग की बात करें तो रीडिंग है वो आपकी 20 नंबर की आएगी। ओके, यहाँ पर 2 अनसीन पैसेज आपको देखने को मिलेंगे जिसमें जो आपके टोटल 10 नंबर के आएंगे। और राइटिंग सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो राइटिंग सेक्शन में सबसे पहले आपको 2 टास्क आएंगे, ये आपके 6 नंबर के। और उसके बाद में प्यारे बच्चों सेकंड है आपके कंपोजिशन, जिसमें आर्टिकल, रिपोर्ट और स्पीच, ये भी आपके 6 नंबर का। और तीसरा आपके लेटर का, तो लेटर आपको 6 नंबर का देखने को मिलेगा। उसके बाद में ग्रामर्स की बात हम करें तो यहाँ पर डिटरमाइनर्स वाला जो टॉपिक है वो 4 नंबर का आएगा। और सेकंड टेंस है तो टेंस है वो 4 नंबर का आएगा। तीसरा मॉडल है, मॉडल 4 नंबर का आएगा। और प्रीपोजिशन है वो आपके 4 नंबर की आएगी, यानी जो ग्रामर सेक्शन है वो आपके 16 मार्क्स का आएगा। ओके, इसी के अकॉर्डिंग आपको तैयारी करनी है। उसके बाद में टेक्स्ट जो बुक है आपके, जिसमें हॉर्नबिल है जो प्रोज की हम बात करें, और एक आपकी पोइट्री, तो प्रोज वाली है ये आपके 20 नंबर की आएगी और पोइट्री वाली आपकी 12 नंबर की आएगी। ओके, यहाँ पर देखिए इसमें प्रोज में 3 टाइप से क्वेश्चन आएंगे, वो आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और उसके बाद में जो पोइट्री है, पोइट्री में 3 टाइप से क्वेश्चन आएंगे, जिसमें to extract for reference, reference वाला जो क्वेश्चन आएगा वो 4 नंबर का आएगा। और इसमें 3 शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे जिसमें 2 करने हैं आपको, और ये आपके 4 नंबर का आएगा। और तीसरा जो प्रश्न आएगा इसमें 2 लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, जिसमें एक करना है आपको, ये 4 नंबर का आएगा। और उसके बाद में बात करें सप्लीमेंट्री रीडर, ओके, यानी जो दूसरी बुक है उसमें भी 3 टाइप के क्वेश्चन आएंगे, जिसमें एक तो करेक्टर स्केच वाला क्वेश्चन आएगा जो 4 नंबर का आएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं 3 क्वेश्चन आपको करने हैं, आपको 4 क्वेश्चन मिलेंगे। ओके, जिसमें 3 क्वेश्चन करने हैं और ये 6 नंबर का आएगा। और 4 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे, वो आपके 4 नंबर के आएंगे। तो इसके अकॉर्डिंग आपका पेपर है इंग्लिश का वो आने वाला है। उसके बाद में देखिए आपके संस्कृत साहित्य का सिलेबस है, तो संस्कृत साहित्य का सिलेबस आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट आप ज़रूर लें। ओके, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए और इसको अच्छे से समझें, इसी के आधार पर आपको तैयारी करनी है। जो चीज़ें आपके हटा दी गई है उन चीज़ों को आपको नहीं पढ़ना है, क्योंकि वो एग्जाम के अंदर नहीं आने वाली है। सिलेबस के अंदर जितना भी आपको दिया गया है वही आपको पढ़ना है। यह आपके इंग्लिश लिटरेचर का सिलेबस है, तो इंग्लिश लिटरेचर के अंदर आपके कौन कौन से टॉपिक इस बार के लिए रखे गए हैं वही टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं।
और उसी के आधार पर आपको तैयारी करनी है और अच्छे मार्क्स हैं वो आपको अचीव करने हैं। ये आपके हिंदी साहित्य का सिलेबस है प्यारे बच्चों। तो हिंदी साहित्य का सिलेबस आप देख सकते हैं, इसमें आपके अपठित गद्यांश और पद्यांश आएगा, कुल 15 नंबर का आएगा। जो गद्यांश है वो आपके 8 नंबर का आएगा और जो पद्यांश है आपके वो 7 नंबर का आएगा। रचनात्मक और व्यवहारिक लेखन के अंदर जनसंचार माध्यम और लेखन ये आपके 4 नंबर का। निबंध है प्यारे बच्चों वो आपके 5 नंबर का। कार्यालय पत्र या रोजगार संबंधी आवेदन पत्र ये आपके 5 नंबर का। और व्यवहारिक लेखन, प्रतिवेदन, प्रेस विज्ञप्ति, परिपत्र, कार्यसूची अथवा कार्यवर्त से संबंधित पर 2 प्रश्न है ये आपके 8 नंबर के आएंगे। और जो व्याकरण है प्यारे बच्चों वो 10 नंबर की आएगी। व्याकरण में कौन कौन से टॉपिक आपके रखे गए हैं, अलंकार है ये 4 नंबर का, और छंद है ये आपके 4 नंबर का, रस प्रसंस्करण है ये आपके 2 नंबर का। यानी टोटल 10 नंबर की व्याकरण आपको देखने को मिलेगी। 2 बुक है आपके, एक तो अंतराल भाग 1 और एक अंतराल भाग 1 और अंतरा भाग 1। ओके, इसमें किस टाइप से क्वेश्चन आएंगे वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसी के अकॉर्डिंग आपको हिंदी साहित्य की तैयारी करनी है। और बाकी के जितने भी आपके सब्जेक्ट बच गए हैं, साइंस के बच गए हैं, कॉमर्स के बच गए हैं, आर्ट्स के भी काफ़ी सब्जेक्ट बचे हुए हैं, तो जल्द ही आपके उन विषयों का भी जो नया सिलेबस है 2024 की एग्ज़ाम के लिए वो जारी कर दिया जाएगा। जैसे ही जारी किया जाएगा वीडियो के माध्यम से आपको पूरी तरीके से समझाने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ शेयर करना है और चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिए।